का लंच टाइम डिक्लेयर किया गया है, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। Digital Banking और ये सब में हमने बात की है और कर भी रहे हैं, और हमें Digital Banking के सिवा अभी कोई पर्याय नहीं है। सर ने सही पूछा कि हम एक्वायरिंग नहीं कर पाएंगे तो मैं मेरे मर्चेंट को कैसे रुकाऊंगा, मर्चेंट को कैसे रुकाऊंगा। सबसे बड़ी चिंता यह है कि मेरा कासा डिपॉजिट कैसे रहेगा। ये करंट अकाउंट होल्डर अगर डिजिटल पेमेंट आना है तो मेरे, मैं पॉज नहीं दे पाऊंगा तो मेरे पास नहीं रहेंगे, ये उनकी चिंता है। एंड पैसा भी आता है तो मेरे स्पॉन्सर बैंक के करंट अकाउंट में जाता है तो मुझे उससे क्या फ़ायदा है। इस दौरान अगर हम देखें तो हम पॉज के ऊपर ही अटके पड़े हैं। अगर स्टैटिस्टिकल मॉडल में हम जाएं तो बेसिकली हम ऐसे बोल रहे थे कि ब्रांच बैंकिंग रहेगा नहीं रहेगा नहीं रहेगा। हम वो, वो नतीजे तक पहुंच गए हैं कि ब्रांच बैंकिंग काफ़ी जल्दी ही यहाँ से डिसेबल हो जाएगा, ब्रांच जगह जगह पे दिखेगी। अगर आप केनिया का एक्सपीरियंस लो तो एम पैसा करके वहाँ पे चलता है, हर कॉर्नर में खड़ा हुआ बंदा बैंकिंग करता है, एम पैसा करता है एंड वो यूएसएसडी प्लेटफॉर्म में चलता है। एम पैसा केनिया जैसे देश में एम पैसा एक हिस्ट्री बन चुका है, बहुत बड़ी हिस्ट्री है। और अगर केनिया जैसा देश वो चला सकता है तो भारत जैसा देश जहाँ पे बहुत सारे टेलकोज है, बहुत सारी ऑपरेटिंग एनपीसीआई जैसी स्ट्रॉन्ग ऑपरेटिंग सिस्टम है और बहुत सारे प्रोडक्ट्स जो उन्होंने यहाँ पे अभी आपको प्रेजेंट किए, अगर ये प्रेजेंट है तो इसके आगे ब्रांच का ज़रूरत रहेगा क्या, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है। इसके अलावा और एक क्वेश्चन है कि ये आने वाले बदलाव के लिए जो टेक्नोलॉजी हमारे पास उपलब्ध है वो पर्याप्त है क्या, ये सोचने का टाइम आ गया है। आज मेरा एटीएम चल रहा है, एटीएम मैं चला रहा हूँ, लेकिन जब भी ये सब ट्रांजैक्शन डिजिटलाइज हो जाएंगे, 24/7 चलेंगे, तभी मेरे पास उपलब्ध टेक्नोलॉजी और उसको चलाने वाला जो मैन पावर है या उसके लिए लगने वाला इंफ्रास्ट्रक्चर है वो पर्याप्त है कि नहीं, वो सोचने का टाइम आया है। क्या टेक्नोलॉजी अवेलेबल है, मेरे पहले दोनों ही वक्ताओं ने इस पे बात की है, बताया है। एनपीसीआई ने तो अपना प्लेटफॉर्म हमारे लिए खुला कर दिया है। एंड जिन बैंकों को हम सर्विस कर रहे हैं एज अ Finacus, तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि ये जो जितने भी प्रोडक्ट्स उन्होंने बताए वो सब प्रोडक्ट में हम एनपीसीआई के साथ जुड़े हैं। एनपीसीआई के ये सब प्रोडक्ट हम ड्राइव कर रहे हैं। एनपीसीआई का जब भी कोई पायलट प्रोजेक्ट बनाते हैं, पायलट बनाते हैं, तो उसमें पहली बैंक लेके ऑलवेज Finacus उनके साथ रहा है। अभी BBPS जो आज भारत बिल पेमेंट का बात हुआ, वहाँ पे चार कोऑपरेटिव बैंक्स लाइव, दो लाइव है, दो लाइव होने हैं, और चारों भी BBPS के कस्टमर्स Finacus के हैं, जो एनपीसीआई का लास्ट इनो लास्ट प्रोडक्ट उन्होंने ऑफर किया था। UPI सर, आपके सवाल के लिए सबसे बेहतर आंसर होगा, मैं पॉज नहीं दे सकता हूँ तो मैं UPI दे सकता हूँ। मैं मेरे ग्राहक, मेरे जो मर्चेंट है उनको Unified Payments Interface दे सकता हूँ, जहाँ पे PSP app, payment application provider करके आप आपका जो एप्लीकेशन है वो आपके कस्टमर को दे सकते हैं। एंड Digital पेमेंट, आज अगर पेटीएम एक्सेप्ट हो रहा है तो UPI क्यों नहीं एक्सेप्ट होगा। इसमें थोड़ा सा एक प्रॉब्लम हमारे बैंकर की तरफ से भी है कि जो नया इनोवेटिव प्रोडक्ट आता है तो उसके लिए जो इफेक्टिव मार्केटिंग होनी चाहिए वो भी काफ़ी मायने रखेगी इसके आगे। तो ये भी चीज़ हमें ध्यान में रखना है कि जिस तरह से हमारा मार्केटिंग चलता है, अभी एटीएम का ही ये ले लो, बहुत सारे बैंक हमने देखे हैं कि आज एटीएम में लाइव है बट पॉज एंड ई-कॉम में लाइव हुए बैंकों की संख्या काफ़ी कम है। तो ये, ये जो संख्या है वो इक्वल होनी चाहिए। जो बैंक एटीएम में लाइव है वही बैंक पॉज में लाइव होना है और वही बैंक ई-कॉम में लाइव होना है। हमारे जो भी कस्टमर्स हैं सब हमने तीनों चैनल में लाइव की है and they are enjoying at par. मेरा कोई भी कस्टमर या एनपीसीआई की जो फैसिलिटीज़ है उसमें other than mobile banking, other than mobile banking, क्योंकि वहाँ पे एनपीसीआई को RBI permission mobile banking through mobile के लिए देने के लिए आरबीआई की परमिशन की ज़रूरत है। इसके अलावा बताए गए सभी प्रोडक्ट आप आपके ग्राहकों को दे सकते हो। एंड डिजिटलाइजेशन, Digital Banking, इसके अलावा और कुछ नहीं हो सकता है। We can offer. लेकिन ये जो बदलाव आ रहा है, जो बदलाव आ रहा है, सबसे बड़ा रिस्क जो हमारे लिए है, जो हमारे छोटे ग्राहक है, एयरटेल बैंक परसों से लाइव हुआ, पता है रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या ऑफर किया है? 7.25 ऑन सेविंग। सो कासा कासा नहीं रहा, जो कासा की हम बात कर रहे हैं वो कासा नहीं रहा। 7.25 is almost near to our fixed deposit rate. So ultimately ये क्यों अफोर्ड कर पा रहे हैं? क्योंकि ऑपरेटिंग कॉस्ट कम हो गया। ऑपरेटिंग कॉस्ट कम करना है तो आपको टेक्नोलॉजी पे निर्भर करना पड़ेगा और टेक्नोलॉजी बैकबोन आपका स्ट्रांग करना पड़ेगा। ये नोट के साथ मैं मेरा छोटा सा एक प्रेजेंटेशन है जहाँ पे हम क्या ऑफर करते हैं, एनपीसीआई से किस तरह से जुड़े हैं, किस तरह से हमारा बैकबोन हमने टेक्नोलॉजी बैकबोन बिल्ड किया है, उसके बारे में एक 10 मिनट का एक छोटा सा स्लाइड शो है। मैं खुद बैंकर रह चुका हूँ, अभी Finacus में मैं सीईओ हूँ और पिछली सात साल से हम बैंकिंग में सर्विसेज कर रहे हैं। नेशनलाइज बैंक भी हमारे कस्टमर है, बट मेजॉरिटी हम लोग urban and district central cooperative bank को ड्राइव कर रहे हैं। आज जो मोबाइल बैंकिंग में जो कस्टमर्स है उसमें से जो Cooperative बैंक है उसमें से 80% Cooperative Banking mobile banking में जो है वो मेरा मेरा कस्टमर बेस है। आज रुपे एनएफएस में जो ट्रांजैक्शंस हिट हो रहे हैं उसमें से 50% से ज़्यादा ट्रांजैक्शंस मेरे स्विच से राउट हो रहे हैं, क्योंकि आ, सबसे बड़ी जो Cooperative बैंक है सारस्वत बैंक, वो मेरे स्विच से काम कर रही है। आधार एनेबल पेमेंट में हमने उड़ीसा स्टेट को ऑनर्स ऑफर्स दोनों में एक्वायरिंग में पूरा उड़ीसा स्टेट और उसके सत्रह डीसीसीज को हमने एक्टिवेट किया है। तो इस तरह से एनपीसीआई रिलेटेड और Digital Banking रिलेटेड जो भी एक्टिविटीज़ है उसके साथ Finacus जुड़ी हुई है। एक छोटा सा प्रेजेंटेशन है Finacus क्या करता है। We are a business unit, banking solution और बैंकिंग सोल्यूशन के साथ ही हम काम करते हैं। हमारे पास एक सौ पचास फुल टाइम एम्प्लॉयज़ है प्लस कंसल्टेंट्स है। We are certified, ISO certified है, आईएसओ के सब सर्टिफिकेशंस हमारे पास हैं, हमारे डेटा सेंटर पीसीआई कंप्लायंट है, हमारे एप्लीकेशंस पीए कंप्लायंट है। प्रेजेंस हम ग्लोबली भी काम करते हैं, लोकल तो काम करते ही हैं, ग्लोबली भी करते हैं, बट इंडिया में हमारा focus majorityly urban cooperative bank and district central cooperative बैंकों में है, उसमें भी ज़्यादा अर्बन कोऑपरेटिव बैंकों में है। अब मैंने जैसे बताया कि अहेड ऑफ टाइम हमने काम करना शुरू किया था मोबाइल बैंकिंग में। जब भी लोगों ने हमें पूछा था मोबाइल में क्या फ्यूचर है, तभी हमने मोबाइल में काम करना चालू किया था। और जितने भी मोबाइल बैंकिंग लाइसेंस वाले बैंक है उसमें से 80% मार्केट आज हम लोग ड्राइव कर रहे हैं एंड वॉल्यूम आज उसका वॉल्यूम बहुत ही बढ़ रहा है। ये चेंज सिनेरियो में उसका वॉल्यूम बढ़ रहा है, एनपीसीआई भी उसको वाउच कर रहा है। UPI, the next product UPI जो है that is going to be a driver, क्योंकि आज हमारे एटीएम है। UPI का कंसेप्ट मैं एक छोटा सा बताता हूँ। आज मेरा कस्टमर एसबीआई के एटीएम में जाके पैसे निकाल सकता है, लेकिन मोबाइल बैंकिंग में मेरा कस्टमर या किसी दूसरे का कस्टमर मेरा एप्लीकेशन यूज करके पैसा दे सकेगा? यस, वही UPI है। नंबर वन, आज की इसमें हम सब पैसा दे रहे हैं, देने की बात कर रहे हैं, जिसको पैसा देना है वही पैसा देगा, एक ट्रांजैक्शन इनिशियलाइज करेगा। मैं चेक दूंगा, मैं कार्ड इंसर्ट करूंगा, तभी मुझे पैसा मिलेगा। बट यहाँ पे जिसको पैसा मांगना है, UPI का सबसे बढ़िया बात यह है, जिसको पैसा मांगना है वो ट्रांजैक्शन इनिशिएट करेगा। देने वाले को इतनी मेहनत करने की इच्छा नहीं होती है, लेने वाले को ऑलवेज होती है। तो लेने वाला मांगेगा और देने वाला सिर्फ अपना पिन डालेगा और पैसा उसके अकाउंट में जमा हो जाएगा। This is the beauty of UPI. UPI के बारे में गौरव जी ने बहुत सारी बातें बताई है, तो आगे चल के वो भी स्लाइड्स है मेरे पास। हमारी जर्नी है, हमने 71 बैंक्स एनएफएस में कनेक्ट किए हैं, रुपे पॉज में 61 ब्रांचेस ऑलरेडी लाइव है, आईएमपीएस एजेंट बैंकिंग में करीबन 48 बैंक्स हमने कनेक्ट किया है, UPI में 4 बैंक कनेक्ट किए हैं एंड BBPS में 4 बैंक सर्टिफिकेशन कंप्लीट हुआ है, पांचवी बैंक है। तो इनके जो भी प्रोडक्ट्स एनपीसीआई ने लॉन्च किए हैं वो सबके साथ हम लाइव है। हम हमारे कस्टमर्स को ये सब फैसिलिटी दे रहे हैं। सिर्फ डिजिटल करने की बात नहीं कर रहे, हमने हमारे ग्राहकों को ऑलरेडी डिजिटलाइज कर दिया है। Our achievements, we have been awarded by Microsoft. NPCI से बहुत क्लोजली uh, काम करते हैं। uh, जब भी UPI प्लेटफॉर्म बनाने की बात हुई थी तभी हमने टेक्निकली क्वालिफाइड वेंडर रह चुके हैं। एनपीसीआई के लिए ऑलरेडी हम वेंडर करके कस्टमाइज सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के लिए सर्टिफाइड वेंडर है। एसबीआई के पैनल में हम काम कर रहे हैं। इस तरह से बीओबी बैंक ऑफ बड़ौदा का हमने UPI लाइव किया है, बैंक ऑफ बड़ौदा UPI में लाइव है, और भारत बिल पेमेंट में दो बैंक ऑलरेडी लाइव है, दो बैंक सर्टिफिकेशन में है। इस तरह का, का काम हम लोग कर रहे हैं। अब मैंने जैसे बताया था कि ये जो आगे वाले ट्रांजैक्शंस है वो काफ़ी मायने रखते हैं कि आपका प्लेटफॉर्म स्ट्रांग है कि नहीं। आज हमारा जो सीबीएस है, यही सब चीज़ें हमारे सीबीएस से जुड़ेगी। जो भी ट्रांजैक्शन आएगा हमारे सीबीएस के साथ आएगा, और क्या हमारा सीबीएस ये ट्रांजैक्शन सस्टेन कर पाएगा, इलेक्ट्रॉनिक आने वाले ट्रांजैक्शंस 24/7 आने वाले ट्रांजैक्शन सस्टेन कर पाएगा कि नहीं, ये सवाल आपको अभी जाके एक बार फिर से देखना है। ब्रांच में मेरा काम चलता है, ब्रांच में आने वाले ट्रांजैक्शंस हमारे कन्वीनियंस टाइम में चलते हैं, ब्रांच खुलेगा तभी ट्रांजैक्शन होंगे, लेकिन यहाँ पे कस्टमर आपका 24/7 उसके कन्वीनियंस से काम करेगा और उसके लिए मेरा इंफ्रास्ट्रक्चर, मेरा एप्लीकेशन रेडी है कि नहीं देखना है। हमारा कोर बैंकिंग एप्लीकेशन है जो हम ब्राउज़र बेस्ड प्रोडक्ट है और काफ़ी स्टडी प्रोडक्ट है, काफ़ी अच्छी तरह से ये सब चीज़ों के साथ काम कर रहा है। क्रॉस प्रोडक्ट सेलिंग, क्योंकि इसके साथ और एक बात आएगी क्रॉस सेलिंग वाली, कि आज हम I am P S से ट्रांजैक्शन इनिशिएट करेंगे। आज हम कार्ड की बात कर रहे हैं, चेक की बात कर रहे हैं, तो चेक और कार्ड के बारे में ऐसे कहा जा रहा है बीस बीस के बाद आज जिनके पास चेक है वो एक चेक का लीफ आज ही बाजू में निकाल के रखे, जैसे हम पुराने कॉइन्स रखते हैं कि अपना अगली वाली जो जनरेशन आएगी उसको बताने के लिए कि इसको चेक कहा जाता था। बीस बीस के साथ शायद कोई चेक इशू नहीं करेगा और बीस बाईस के बाद शायद पॉकेट में कोई कार्ड नहीं रखेगा। So we have to be ready. आज हम कार्ड की बात कर रहे हैं, लेकिन बीस बाईस के बाद पॉकेट में कोई कार्ड नहीं रखेगा and this is going to happen which is very very sure. And ये स्टैटिस्टिक एटलीस्ट India के लिए तो ज़रूर होगा। जिस तरह से हम डिजिटलाइजेशन और ये जो नौ तारीख के बाद का इंसिडेंस है और उसके बाद हमें डिजिटलाइज जाना पड़ेगा, उसके बाद ये होने ही होने वाला है। तो इसलिए हमें उसकी भी तैयारी आज से करनी है। हमारे पास सिर्फ बचे हैं तीन साल। तो कोर बैंकिंग का आपको एक बार फिर से देखना है, हमारा कोर बैंकिंग में वो स्ट्रेंथ है कि नहीं, वो कैपेसिटी है कि नहीं, हमारे पास जो चैनल्स हम लोग सिलेक्ट कर रहे हैं वो इंटर ऑपरेटेबल है कि नहीं, मीन्स एक चैनल से दूसरे चैनल में ट्रांजैक्शन होगा कि नहीं। आज मुझे मेरे पास मोबाइल बैंकिंग है, फिर भी मुझे एटीएम में जाके कार्ड क्यों डालना है, मुझे पैसे ही चाहिए, तो मैं मेरे मोबाइल से मेरे ग्राहक मेरे बैंक को रिक्वेस्ट कर सकता हूँ। रिक्वेस्ट करने के बाद में मैं एटीएम में जाऊँगा और एटीएम में मैं कार्ड डाले बिना मेरे जो पैसे हैं वो निकाल सकता हूँ। येस, आप ये कर सकते हो। बहुत सारी बैंकों ने इसको इंट्रोड्यूस किया है, कई कस्टमर्स के लिए मैंने भी हमने भी ये इंट्रोड्यूस किया है कि मैं मेरे मोबाइल बैंकिंग से एक रिक्वेस्ट करूंगा, मोबाइल बैंकिंग मुझे मेरे मुझे ओटीपी देगा और आपके सबके पास लगे हुए एटीएम है वो दो स्टेट में चलते हैं, एक कार्ड और दूसरा कार्डलेस। कार्डलेस स्टेट में वो ट्रांजैक्शन शुरू करेगा और अपना मोबाइल नंबर डालेगा, रिक्वेस्टेड अमाउंट डालेगा, ओटीपी डालेगा और मशीन डिस्पेंस करेगा।
हो सकता है, हो रहा है, हो सकता है क्यों, हो रहा है। और आगे चल के I think NPCI will also come with the interoperable, ये कार्ड टू कार्ड ट्रांसफर तो उन्होंने कर ही दिया है। आप एक कार्ड से दूसरे कार्ड में पैसा ट्रांसफर कर सकते हो, तो एक बैंक के रिक्वेस्ट करके, मोबाइल पे रिक्वेस्ट करके दूसरे बैंक के एटीएम में जाके करीबन आप विड्रॉ कर सकते हो, करना चाहिए। और ऐसी सुविधा के लिए एनपीसीआई जल्दी ही रेडी भी हो जाएगा। This is what is the thought process. Same thing with UPI, unified payment है। मैं एसबीआई का एप्लीकेशन यूज़ कर रहा हूँ या ठाणे भारत, ठाणे जनता सहकारी बैंक का एप्लीकेशन यूज़ कर रहा हूँ या सारस्वत बैंक का एप्लीकेशन यूज़ कर रहा हूँ या यहाँ की कोई छोटी बैंक का एप्लीकेशन यूज़ कर रहा हूँ, एप्लीकेशन अच्छा होना ज़रूरी है। That is called payment service provider. आज हम हमारे से बहुत जन के एटीएम लगे हैं, वहाँ पे एसबीआई का कस्टमर आ रहा है, ट्रांजैक्शन कर रहा है, ट्रांजैक्शन हो रहा है, तब तक वो किसका एटीएम है उससे कोई मायने नहीं रखता है। तो कस्टमर के लिए फैसिलिटी बनाना ज़रूरी है। तो इस तरह के एप्लीकेशन हम हमारे ग्राहकों को देने चाहिए और वो एप्लीकेशन जब हम ग्राहकों को देंगे तभी तभी हमारे साथ ग्राहक रहेगा। और वो एप्लीकेशन से हम ज़्यादा से ज़्यादा सुविधा, convenience, convenience of operating is very very important, तो वो भी हमें उसमें क्रिएट करनी पड़ेंगे। फिन कनेक्ट हमारा जो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन स्विच है, जो हम पेमेंट सिस्टम्स के साथ काम करते हैं, कोर बैंकिंग, कोर बैंकिंग सिस्टम्स के साथ है। हम लोग माइक्रो एटीएम, एटीएम्स दोनों सपोर्ट करते हैं। AEPS, Aadhaar enable payment, micro ATM के साथ जो आधार पेमेंट्स हैं उसको हम सपोर्ट कर रहे हैं। E commerce and POS transactions हम सपोर्ट कर रहे हैं। Card management integral part of Fin Connect है, तो वहाँ पे हम, एंड रिकन्सिलेशन, सबसे बड़ा पेन यहाँ पे जो होता है वो होता है रिकन्सिलेशन। तो रिकन्सिलेशन में हम भी हमारे ग्राहकों को सपोर्ट कर रहे हैं। उसके बाद है मोबाइल बैंकिंग। मोबाइल बैंकिंग में अभी आ, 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 जो बात हुई थी उसमें हमने P to P, P to U and P to M and M to P ये ट्रांजैक्शन के बारे में बात की थी। आज आप आईआरसीटीसी के साइड में जाते हो तो वहाँ पे आईएमपीएस ऑप्शन पूछा जाता है, तो वो पेमेंट किस तरह से होता है? आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ एक ट्रांजैक्शन के लिए हमारे ओटीपी जनरेट करना है। आपके पास आईआरसीटीसी का टिकट बुक करने के बाद आपका सिर्फ एमएमआईडी और मोबाइल नंबर देना और ओटीपी देना है। That is the simplest way of doing it. अगर आप मोबाइल में लाइव है और आपके कस्टमर के पास ये फैसिलिटी है तो आप एक्वायरिंग पॉज, मोबाइल पॉज के फॉर्म में इसको कर सकते हैं, जहाँ पे आपको सिर्फ आपकी बैंक को एम टू पी सर्टिफिकेशन करना है, मर्चेंट टू पर्सन सर्टिफिकेशन करना है, और वो ओटीपी से ग्राहकों से पैसे रिकवर जमा कर सकता है। UPI is the another option where M to P transactions काफ़ी बेहतर हो सकता है। सो पॉज के लिए अड़े रहने की ज़रूरत नहीं, जो ऑप्शंस आज अवेलेबल है, आज पेटीएम में लोग पैसे पे करने लगे, उसी तरह अगर बैंकिंग, मोबाइल बैंकिंग अगर हम सही ढंग से, सही मायने में अगर प्रमोट करें तो ये ट्रांजैक्शंस पक्के हो सकते हैं और प्रमोशंस हो सकता है। इसके वजह से हमें अच्छी तरह से ट्रांजैक्शन फ़ी जो फी बेस्ड ट्रांजैक्शंस है वो बढ़ेंगे। आज सेवन पॉइंट टू फाइव में अगर एयरटेल काम करना चाहता है तो बैंक चलाएगा कैसे? पेमेंट बैंक है, डिप्लॉयमेंट अलाउड नहीं है, उनको लोन देने के अलाउड नहीं है, फिर भी seven point two five percent के इंटरेस्ट रेट में करेगा तो पैसे आएंगे तो आएंगे, सिर्फ सर्विस चार्जेस से ही आएंगे, तो या फिर जी सेक से आएंगे। जी सेक के रेट तो आपको सबको मालूम है, फिर भी वो सेवन पॉइंट टू फाइव देने का अगर जिगर रखता है तो ये बिजनेस बिजनेस ही है और बनने वाला ही है। हमें भी हमारा नज़रिया चेंज करना पड़ेगा। लोन ओरिजिनेशन, उसी तरह हमें पेमेंट बैंक की तरह प्रॉब्लम नहीं है, हम लेंडिंग भी कर सकते हैं, तो हम भी ये रेट से डरने की ज़रूरत नहीं है, कर सकते हैं, लेकिन उसको हमारा जो लोन प्रोसेसिंग है उसको भी ऑटोमेट करना है, उसके लिए भी प्रोडक्ट होने ज़रूरी है, कलेक्शन अच्छा होना चाहिए, उसके लिए भी हमें ऑटोमेशन की सोच करनी पड़ेगी कि कलेक्शन में डिफ़ॉल्ट होता है तो हम दो महीने बाद या एनपीए होने के पहले दौड़ धूप करने के पहले जिस दिन डिफ़ॉल्ट होता है उसके दूसरे दिन ग्राहक को पकड़ना चाहिए, या कलेक्शन के अलग-अलग नए जो डिजिटल ऑप्शंस है उसको एक्सेप्ट करना चाहिए। तो उस तरह से पेमेंट का कवर करना पड़ेगा। आ, ये सब में बहुत ही रिजर्व बैंक का ऑलवेज ध्यान रहा है कि आप एंटी मनी लॉन्ड्रिंग को किस तरह से कवर करते हो। सो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग की तरफ बहुत सारे बैंकों का जो ऑटोमेशन करना है, एस टी आर जनरेशन है, सी टी आर या एन टी आर जो भेजना है, उसकी तरफ थोड़ा सा ध्यान कम है। लेकिन अगर हम डिजिटल जाएंगे, आज हमारा ग्राहक हमारे सामने आता है, मैं किसी भी बैंक से बात करता हूँ, उनका ऑलवेज कहना ऐसे होता है कि आ, हमें क्या है, मैं तो मेरे हर ग्राहक को पूरी तरह से पहचानता हूँ, पूरी तरह से नहीं उसके फैमिली तक जाके पहचानता हूँ, तो मेरे को मालूम है उनका क्या है। बट अभी नॉन फेस कस्टमर्स, जैसे हम डिजिटल जाएंगे तो कस्टमर हमारे पास आएगा नहीं, हमारे सामने आएगा नहीं, तो उसकी पहचान उसके पेपर से होगी, उसके डॉक्यूमेंट से होगी, उसके केवाईसी से होगी। तो केवाईसी और उसके रिलेटेड इंफॉर्मेशन, ग्राहकों की इंफॉर्मेशन हमारे पास होनी चाहिए। इंजन ऐसा स्ट्रांग होना चाहिए कि जो ग्राहकों का ट्रांजैक्शंस एनालाइज करके उस हम, हमें स्टैटिस्टिकल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करे कि ये ग्राहक किस तरह से ट्रांजैक्शन करता है, क्यों ट्रांजैक्शन किया है, कहाँ ट्रांजैक्शन किया है। सस्पिशियस ट्रांजैक्शन ट्रैकिंग के लिए हमारे पास स्ट्रांग ये होना ज़रूरी है। इंटरनेट बैंकिंग, आज बहुत सारे बैंकों को परमिशन नहीं है इंटरनेट बैंकिंग के लिए, but at the same time हम हमारे ग्राहकों को व्यू ऑप्शन से तो ट्रांजैक्शन दिखा सकते हैं, जहाँ है, जहाँ भी, जहाँ भी है वहाँ से वो एटलीस्ट व्यू ऑप्शन से ट्रांजैक्शन दे सके। तो उसको इंटरनेट बैंकिंग के लिए भी आपको ग्राहकों को ये फैसिलिटी देनी है। Next generation will work digitally only. And दूसरा है, ये कॉस्ट बचेगी कैसे? हम ब्रांच बनाएंगे तो ब्रांच का, ब्रांच में होता हुआ कोई भी ट्रांजैक्शन टायर टू सिटी में भी पचास रुपया खर्चा देता है, एटीएम में होने वाला ट्रांजैक्शन बीस से बाईस रुपये का खर्चा देता है, एंड मोबाइल में होने वाला ट्रांजैक्शन, देखो डिफरेंस क्या है। ब्रांच लगाना है, जगह खरीदनी है, फर्नीचर बनाना है, सिस्टम्स लगाने हैं, नेटवर्क लेना है और लोग बिठाने हैं। जहाँ लोग बैठते हैं वहाँ से फिर से कंप्लेंट्स आना है, रिड्रेसल मैकेनिज्म होना है।
एटीएम लगाते हो तो एक ही आदमी बैठाना पड़ता है वॉचमैन, और उसका कंप्लेंट आता है वो सोते रहता है। फिर भी एटीएम चालू रखना है, उसका रोल देखना है, एटीएम का एसी एयर कंडीशनिंग रखना है, ये सब चीज़ें हैं। फिर भी एटीएम के लिए कैपिटल इन्वेस्टमेंट है। जब मोबाइल में जाता है ग्राहक कर, ट्रांजैक्शन करने, हमें क्या इन्वेस्टमेंट है? सिस्टम तो लगी पड़ी है, सीबीएस लगा है, एक एप्लीकेशन लेना है, डिवाइस किसका? कस्टमर का। नहीं चलता है तो बोले प्रॉब्लम मेरे मोबाइल में है। एटीएम नहीं चलता है तो दो तीन लात भी मारता है, बोलता है क्या डब्बा एटीएम रखा है। ओके, यहाँ पे एटीएम कस्टमर का, डिवाइस कस्टमर का, नेटवर्क किसका? लिंक खराब है एटीएम के लिए या ब्रांच के।